हेलो दोस्तों केंसों आप आज बनाऊंगा मैं लेमन चिकन और यह मैंने कुछ बेजिटेबिल्स लिया है पोक्षे, येलो केप्सकम, रेट केप्सकम और एक पीस लेमन तब इनको मैं काटूंगा पोक्षे को स्लाइस कट में और येलो केप्सकम को डाइस कट में काटिंगे इसी तरह रेट केप्सकम और लेमन को साइट साइट से ही काटिंगे और ये लिए हमने 500 गराम चिकन ब्रेस्ट इसको स्लाइस कट में काटेंगे आप देख सकते हैं दोस्तों ज्यादे मोर्टी भी नहीं होने चाहिए ज्यादे पतले भी नहीं होने चाहिए ठीक इसी परकार काटें आप देख सकते हैं दोस्तों और ये हमारा चिकन ब्रेस्ट पूरा स्लाइस में कट गया है आप देख सकते हैं नहीं ज्यादा मोर्टी नहीं ज्यादा पतले दोस्तों अब हम मैंगनेशन करेंगे वन इस्पून जिंदर गालिक पेस्ट वन इस्पून एग वन टेबल इस्पून चिकन ब्रोथ वन टेबल इस्पून सॉल्ट अच्छे से मिक्स करेंगे मिक्स करने के बाद इसमें एक बड़ा चमच पॉन फ्लार और एक चमच मैदा इसको भी हम अच्छे से मिक्स करेंगे अब इसमें हम दो टेबल स्पून रिफाइन ओयल डालेंगे जिससे कि हमारा बैटर अच्छे से ब्रेश्ट पर लग जाए आप देख सकते हैं दोस्तों चलो दोस्तों आप करते हैं चिकन को डिफ्राइड एक एक पीस करके हम और हमें डालेंगे और आप देख सकते हैं हमारा चिकन हाफ डन हो गया है अब बनाएंगे दोस्तों सॉस बनाएंगे टू टेबल स्पून ओयल वन टेबल स्पून चॉप गार्लिक यह से टोस्तों करेंगे एक टेबल स्पून चॉप गिरिन चिल्ली हरा प्याज और अच्छे से टोस्तों करेंगे रैड यह लो केप सिकम और अच्छे से टोस्तों करेंगे अच्छे से टोस करेंगे, अब इतमें आदर लेडल पानी डालेंगे वन टेबली स्पून चिकन ब्रोथ, वन टेबली स्पून सॉल्ट गोलावा कॉन प्लार जिससे कि हमारी सॉस थिकनेट में आ जाए और चिकन को दो मिनट की फ्राइ करें और हमारा चिकन डन है अब हम चिकन एड़ करेंगे कि हमने चिकन एड़ किया पोक्षा ही डाले उपर से अच्छे से टोस करेंगे अब देख सकते हैं दोस्तों कॉरिंडर लीफ बढ़िया टॉस करें अब इतने हम लेमन एड़ करेंगे तीन पीस लिए हैं लेमन डालने के बाद ज्यादा न पकाएं यह तो पड़ा पना जाएगा अब इसको प्लेटिंग में डालेंगे और यह है दोस्तों लेमन चिकन तो दोस्तों कैसे लगा कमेंट्स जरूर करना लाइक सब्सक्राइब और बेल आइकन भी जरूर बजाना दोस्तों दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में इालेंगे छोस्तों दोस्तों मिलते हैं